किसान भाइयों नमस्कार। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मेरे खेत में आज पत्ते कटाई का काम हो रहा था दोस्तों। तो मैंने सोचा कि इसी बहाने आप लोगों को खेत भी दिखाया जाए और आप लोगों से पूछा जाए कि आप लोगों के प्लांट की ग्रोथ कैसी चल रही है। दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मेरे पौधे की मोटाई भी अब जब से मैंने एनपीके सुपर वगैरह अपने खेत में डाला है, तब से कुछ मोटाई आई है पौधे में और लंबाई भी ऊपर से, जो जाड़े में यहाँ से हमारी ग्रोथ रुक गई थी इस जगह से, अब अचानक से एकदम से ग्रोथ बढ़ी है। तो सब लोगों के खेत में ऐसा हुआ होगा। तो दोस्तों, सारा कुछ अच्छे से चल रहा है। आप लोग भी कमेंट में ज़रूर बताना कि आपके प्लांट में कैसी ग्रोथ चल रही है, अच्छे से पौधे चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं। तो कोई समस्या तो नहीं है, अगर कोई समस्या है तो उसके बारे में भी आप लोग बता सकते हैं। तो मेरे खेत में सारा कुछ सही है, बस एक समस्या है कि पौधे में थोड़ा पोटास की कमी दिख रही है, क्योंकि हम शुरुआत से ही अब की बार जब से पोटास महंगी हुई है इधर जाड़े के बाद से, तब से खेत में पोटास का यूज नहीं कर पाए हैं, क्योंकि बहुत ही महंगी सत्रह अठारह सौ की लगभग पोटास हो गई है और मिल भी जाए अगर कहीं से तो विश्वास नहीं रहता कि वो असली है या डुप्लीकेट है। इसलिए हम जो ऑर्गेनिक वाली पोटास है अब की बार डाले थे, जैसा कि वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि एकड़ में चार कट्टे डाले थे, तो वही पोटास पड़ी है। तो बाकी अब सोच रहे हैं कि एनपीके ले आऊँ बारह बारह बत्तीस सोलह या दस छब्बीस छब्बीस में से कोई, तो उसकी बुआई अपने खेत में करवा दूँ, तो उससे ये फास्फोरस की कमी भी थोड़ा पूरी होगी और पोटेशियम की भी, जिससे हो सकता है ये जो पत्ते जले जले किनारे से दिख रहे हैं, इस ये कंडीशन ख़त्म हो जाए, क्योंकि पोटास की कमी से ही ऐसा होता है। तो पोटास की कमी के लक्षण काफ़ी दिखाई दे रहे हैं खेत में। बाकी सारा कुछ सही चल रहा है, बस एक समस्या और है आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि अर्ली फ्लावरिंग चालू हो गई है। ये देख सकते हैं आप लोग, एक फूल दिखा है ये और एक फूल लटक चुका है दोस्तों, क्योंकि ये पौधे दोस्तों हमारे मेड़ पर थे तो मेड़ वाले जल्दी निकल जाते हैं। तो ये देखिए एक फूल ये आ चुका है और एक ये, तो ये तीन चार फूल इसी मेड़ पर निकल चुके हैं। तो बहुत अच्छी फ्लावरिंग नहीं होती अर्ली फ्लावरिंग, क्योंकि मैं बहुत पहले से आप लोगों से कह रहा था कि अर्ली फ्लावरिंग कहीं ना हो जाए, क्योंकि जो एडवांस में इधर अप्रैल में निकलता है वो बहुत गड़बड़ होता है दोस्तों। तो कई लोग ये भी कह रहे थे कि इससे कैसे बचा जाए, तो उसके बारे में भी अगले वीडियो में मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो आज मैं यही आप लोगों को दिखाने के लिए आया था कि मेरे प्लांट की ग्रोथ कैसी चल रही है। तो कल के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप लोगों के प्लांट में भी फ्लावरिंग चालू हो गई है तो आप लोग अपने प्लांट के कैसे रख रखाव रखें कि अच्छे से आपका सारा कुछ हो जाए और नुकसान आपका ना हो। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।